Hello friends, welcome to Samina classes. Friends, आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं चैप्टर टू के mcqs hindi मीडियम के, ठीक है। तो ये आपके fst 1 के इंपॉर्टेंट mcqs हैं जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हैं। और फ्रेंड्स, इससे पहले वाली वीडियो में हमने अपने चैप्टर वन के mcqs को डिस्कस किया था और आज की इस वीडियो के अंदर हम चैप्टर टू के mcqs को डिस्कस करेंगे। तो आप इस वीडियो का एंड तक देखते रहिए बिना स्किप करें। तो ये है आपका चैप्टर टू और इस चैप्टर का नाम है प्राचीन काल में विज्ञान, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर वन से। सबसे पहला क्वेश्चन है आपका यहाँ पे, आदि मानव पत्थरों का उपयोग किस युग में करता था? तो इसका उत्तर होगा आपका पाषाण युग में, ठीक है। आदि मानव पत्थरों का उपयोग पाषाण युग में करते थे। सेकंड नंबर का क्वेश्चन है आपका, प्रारंभिक अवस्था में मानव जीवन किस पर निर्भर था? तो इसका उत्तर होगा आपका भोजन इकट्ठा करना और शिकार पर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री और यहाँ पर पूछा गया है आपसे भाषा का विकास किस युग में हुआ? तो इसका उत्तर होगा आपका पाषाण युग में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर और यहाँ पर बोला गया है पाषाण युग में पत्थरों का प्रयोग किस लिए किया जाता था? तो इसमें आपको बताना है कि स्टोन एज में जो स्टोन्स का यूज़ किया जाता था वो किस लिए किया जाता था, तो किसके लिए करते थे वो लोग अपना यूज़, खोदने के लिए या फिर किसी जानवर के ऊपर फेंकने के लिए, ठीक है, या फिर किसी चीज़ को छीलने के लिए, जैसे कि शेर की खाल है या फिर किसी भी चीज़ की जो खाल है उसको उससे छीलने के लिए वो पत्थरों का उपयोग करते थे। अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर फाइव और यहाँ पर पूछा गया है आपसे जिनसे और औजार बनाए जा सके उन्हें क्या कहते हैं? तो इसका उत्तर होगा आपका मास्टर टूल्स, ठीक है। इसे हिंदी में मास्टर औजार कहा जाता है, तो इसका उत्तर आप लिखेंगे मास्टर औजार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स और क्वेश्चन नंबर सिक्स पे है पाषाण युग के अंत का क्या कारण था? तो पाषाण युग के अंत का क्या कारण था? जलवायु में परिवर्तन, ठीक है। क्लाइमेटिक चेंज की वजह से स्टोन एज का एंड हुआ, तो ये इसका उत्तर हो जाएगा जलवायु परिवर्तन। अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर सेवन और यहाँ पर बोला गया है पाषाण युग में क्या-क्या होता था, ठीक है। यहाँ पे मैंने सारे पॉइंट्स को इकट्ठा कर दिया है एक साथ, ताकि अगर इनमें से कोई भी पॉइंट्स में आपसे कुछ भी किसी भी तरीके से क्वेश्चन पूछा जाए तो आप उसका उत्तर आसानी से दे सकें। तो जैसे कि यहाँ पे दे रखा है पाषाण युग में, तो पाषाण युग में क्या-क्या होता था? शिकार करने के हथियारों, भाला, तीर आदि निर्माण हुआ, ठीक है। खाना पकाने के लिए आग का उपयोग हुआ और लकड़ी, हड्डी और चमड़ा जैसे नरम पदार्थों का उपयोग, ये सब आपका पाषाण युग में होता था। बर्तनों में तरल पदार्थों का भंडारण और औजार बनाने के लिए मुख्य उपकरण मास्टर टूल्स का भी इसी युग में आपका, अ, यूज़ हुआ था, ठीक है। तो इन सभी पॉइंट्स को आपको लर्न करना है अच्छे तरीके से, ताकि आपसे अगर कोई सा भी पॉइंट्स से क्वेश्चन पूछा जाए तो आप उसका आंसर दे पाएँ।
अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट और यहाँ पर बोला गया है किन तीन क्षेत्रों में इस विकास को देख सकते हैं जिनका विज्ञान पर गहरा असर पड़ा है। तो इसका उत्तर होगा आपका तर्कसंगत यांत्रिकी, ठीक है, रोटेशनल मोशन, और फिर है आपका प्रेक्षण और वर्णन मतलब observations and description, and third number पे है आपका वर्गीकरण मतलब क्लासिफिकेशन, ठीक है। तो ये जितने भी पॉइंट्स हैं आपके, ये आपके तीन क्षेत्र हैं जहाँ पर कि विज्ञान का बहुत ही गहरा असर पड़ा है। तो ये आपका करेक्ट आंसर है क्वेश्चन नंबर एट के लिए। नाइन्थ नंबर पे यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए गए हैं जिनको आपको अच्छे तरीके से लर्न करना है। एक तरफ यहाँ पे वैज्ञानिक लक्षण है और दूसरी तरफ इनकी तकनीक क्रियाएं हैं, ठीक है। तो ये वैज्ञानिक लक्षण जो दे रखे हैं वो तीन हैं आपके, जैसे कि हमने ऊपर डिस्कस किया, युक्ति संगत यांत्रिकी, अवलोकन और विवरण, और तीसरा है आपका वर्गीकरण, ठीक है। तो ए नंबर पे जो पॉइंट्स आपके इसके अंदर आते हैं, ठीक है, तकनीक क्रियाएं आती हैं वो कौन-कौन सी हैं। फर्स्ट है आपकी बूमरैंग का उपयोग, जानवरों का शिकार, धनुष बाण का उपयोग, उत्तोलक का उपयोग, उत्तोलक का प्रयोग, ये सभी युक्ति युक्ति संगत यांत्रिकी में आते हैं। सेकंड नंबर पे है आपका अवलोकन और विवरण। तो इसमें आते हैं आपके जानवरों के व्यवहार का अध्ययन करना, विभिन्न मौसमों में बीज व फल इकट्ठा करना, मौसम का नियमित चक्र और भोजन पकाना और शराब बनाना, ठीक है। थर्ड नंबर पे है आपका वर्गीकरण, और वर्गीकरण पे है आपका यहाँ पे पहला वर्गीकरण चेतन जीवधारी जड़ पदार्थ और तीव्र इच्छाओं और कार्यों के रूप में हुआ, ठीक है। इसमें क्या क्या हुआ था, जीवों का अध्ययन हुआ था और उसके बेसिस पे उनको क्लासीफाई किया गया, मतलब उनको वर्गीकृत किया गया, और फिर निर्जीव पदार्थों का अध्ययन किया गया और फिर उनके बेसिस पर उनको क्लासीफाई किया गया, मतलब उनको वर्गीकृत किया गया, ठीक है। तो इस तरीके से ये आपके तीन प्रमुख क्षेत्र हैं जिन पर विज्ञान का गहरा असर पड़ा और इनके अंदर ये सभी तकनीक और क्रियाएं आती हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर टेन, और क्वेश्चन नंबर टेन पे पूछा गया है आपसे पाषाण युग के अंत होने के दो मुख्य कारण कौन से हैं। तो इसका उत्तर होगा आपका पहला, बढ़ती हुई आबादी को खिलाने के लिए पर्याप्त भोजन नहीं था, और सेकंड नंबर पे है प्राकृतिक प्रकोप से भी आबादी पर प्रभाव पड़ता था, ठीक है। जैसे कि हमने ऊपर भी डिस्कस किया था, जलवायु परिवर्तन से पाषाण युग के अंत होने का सबसे बड़ा ये कारण था। तो अब हम देखेंगे अपना अगला question, question number eleven. Question number eleven पे है कृषि और सभ्यता का आविष्कार किस युग में हुआ। तो इसका उत्तर होगा आपका कांस्य युग में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, और क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे यहाँ पे आपसे पूछा गया है हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो नामक दो महान प्राचीन शहरों का पता किस सन में चला। तो इसका उत्तर होगा आपका उन्नीस सौ बीस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन, और क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे यहाँ पे बोला गया है सिंधु घाटी सभ्यता का काल है। सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा काल है? तो इसका उत्तर होगा आपका सत्ताईस सौ वर्ष से सत्रह सौ पचास वर्ष ईसा पूर्व, यानी कि कांस्य युग में, ठीक है। सिंधु घाटी की सभ्यता का ये काल है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन और यहाँ पर बोला गया है धातुओं का उपयोग सर्वप्रथम किस युग में हुआ। धातुओं का जो यूज़ था, मतलब मेटल्स का जो यूज़ था वो सबसे पहले कब हुआ था, किस युग में हुआ था? तो इसका उत्तर होगा आपका कांस्य युग में, ठीक है। कांस्य युग में इसका जो धातु का सबसे पहला उपयोग किया गया वो कांस्य युग में किया गया था। अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन और क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे है सिंधु घाटी की सभ्यता का विस्तार कहाँ तक था? और इसका उत्तर होगा आपका पाकिस्तान पूर्व में वर्तमान हरियाणा और दक्षिण में गुजरात तक फैली हुई थी सिंधु घाटी की सभ्यता, ठीक है। यहाँ पर मैंने ऑप्शंस नहीं लिखे हैं और डायरेक्टली मैं यहाँ पे आंसर्स आपको बता रही हूँ, तो आप लोग इन पॉइंट्स को अच्छी तरीके से रिमेंबर कर लीजिएगा, अच्छी तरीके से इनको लर्न कर लीजिएगा, ताकि आपको अगर एग्ज़ाम में इनसे कोई भी क्वेश्चन पूछा जाए तो आप उन्हें अटैम्प्ट कर पाएँ। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन और यहाँ पर बोला गया है कांस्य युग के पतन के क्या कारण थे। तो यहाँ पे आप उत्तर में देख रहे हैं ये तीन मुख्य कारण हैं कांस्य युग के पतन के, ठीक है। पहला है उत्पादक और अधिकार जमाने वाले विभिन्न वर्गों का उदय, सेकंड नंबर पे है खाना बदोश लुटेरों के आक्रमण और थर्ड नंबर पे है जनसंख्या में वृद्धि। ये तीन मुख्य कारण हैं आपके कांस्य युग के पतन के। अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवनटीन और यहाँ पे बोला गया है आपसे आदिम जीवन के किन तीन उपयोगों या भाषा के गुणों ने विज्ञान के उद्भव में सहायता दी। तो उत्तर है इसका भोजन प्राप्त करने अथवा इधर उधर घूमने में विचारों का आदान प्रदान, औजारों के निर्माण और उपयोग तथा अतिरिक्त भोजन के विनियम में भौतिक पदार्थों, क्रियाओं और व्यवहार का वर्णन करने में चिन्हों का प्रयोग। तो ये तीनों ही पॉइंट्स आपके काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और इन्हीं से ही विज्ञान के उद्भव में काफ़ी ज़्यादा सहायता मिली थी, ठीक है। तो आज के इस वीडियो के अंदर हमने ये सत्रह क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं चैप्टर टू से और ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो फ्रेंड्स आपको इन वाले पॉइंट्स को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। अगर आप अपना एग्ज़ाम अच्छी तरीके से अटैम्प्ट करना चाहते हैं तो इन इन पॉइंट्स को आपको अच्छे तरीके से लर्न करना है। और यही सब क्वेश्चंस मैंने इंग्लिश में भी अवेलेबल करवा दिए हैं, तो इनकी वीडियोस भी इस चैनल पर अवेलेबल हैं, तो आप लोग उन्हें देख सकते हैं और उनका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो आप अगर इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं तो इंग्लिश वाली वीडियोस भी देख सकते हैं। जितने एमसीक्यूज़ हम हिंदी में डिस्कस कर रहे हैं सेम वही एमसीक्यूज़ हम इंग्लिश में भी उन वीडियोस के अंदर डिस्कस कर रहे हैं, तो आप लोग उन वीडियोस को अच्छी तरीके से देख लीजिएगा और अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन अच्छी तरीके से कर लीजिएगा। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कर दीजिएगा ताकि और भी स्टूडेंट की हेल्प हो सके। और फ्रेंड्स अगर आप ऐसी ही वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साइड में एक बेल आइकन होगा उसे प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं नेक्स्ट चैप्टर की वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल करेक्ट टाइम पर मिल जाए। Thank you for watching this video.